अगर दोस्तों रियल इंवेश्मेंट टीम के से आप सभी को नमस्कार आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे तेजस नेटवर्क लिमिटर के आईवियो के बारे आई जानते हैं पहले ही तुछ बेसिक डीटेल्स की आई इस इस कब उपन होगा और इसकी प्राइज बैंड और लॉट साइज और उसमें कितने रुपे का पहले इंवेश्मेंट होगा पीशे ओपन होगा 14 जून से लेके 16 जून तक प्राइज बैंड है 250 रुपिस से 257 रुपिस पर रिक्टिशन लॉट साइज है पच्पन प्रेट्स का जो इंवेश्मेंट हो जाएगा 14135 रुप हम इसको अप्डेट कर दे रहेंगे देवन देटी के अंदर कितने सब्स्क अब तरलग जो जानकारी मिली है यह सिर्फ BSC में लिश्ट हो रहा है NSE के NSE इंडिया की वेबसाइट पर अब तक इसका कुछ डिटेंस आपको नहीं मिलेंगी तो वो सकता है शादी सिर्फ BSC में अप्लोड हो पर आप जानकारी लेते देदे शाद आखरी मोमेंट पर यह जानते हैं यह इसका Tejas Network का बिजनश डिटेल क्या है इनका बिजनस जो है काफी expanded है 60 कंट्री में जो लिखा है बताया जा रहा है इनके एक क्षप्रेट्स में इस साट कंट्रियों से स्की इनके लेंदेन है जो इनका बिजनस है मेजर इनका बिजनस जो आजकल बहुत की बिजनस है मार्केट में वो है फाइबर नेटवर्क का और ब्रॉडबेंड, लैंड-लाइन कनेक्शन, टेली कम्निकेशन तो इनका यही मेन बिजनस है इनके जो मेजर इनका आता है यह टेलिकॉम सर्विस प्रोवाइडर को अपना इंटरनेट और यूटिलिटी कम्पनीज हैं उनको कनेक्टिविटी कराने के लिए यह एक्टिप्मेंट सर्विसेज और बिजनस शेयर करते हैं इनका 65% जो रेव्यूनियू है वो भारत से ही आता है आपको बता दू इस वक्त आज की तारिक में भारत में जिस तरह से फाइबर आप्टिक का एक्सपेंशन जाल बिछ रहा है तो इस कंपनी के प्रोस्पेक्ट फिलाल अक्छे लग रहे हैं कि जो आगे का बिजनस माव से भी इनको रेविन्यू आता है यह सेकिंड लार्जेस्ट नेटवर्क प्रोडक्ट कंपनी है जो हमारे देश में है और इसका शेर जो हमारे देश से 15% है यह आगे चलके बढ़ भी सकता है क्योंकि इस कंपनी के प्रोडक्स और सर्विसिस काफी अची है इसके जो क्लाइंट्स है वो भार्तिय टेल टाटा कम्मुनिकेशन तक्रिवन सारी जो टेलिकॉम प्रोड़र है वो सब है फावर ग्रेट कॉर्परेशन ऑफ इंडिया रेल टेल है कुछ फाइनेंशल डिटेल जाम लेते हैं इस कंपनी के बारे में फिनेंशल फिलाल लास्ट दो साल से इसके काफी स्ट्रॉम्स लग रहे हैं अच्छा रेविन्यू भी आ रहा है सेल भी हो रहा है और कॉपिट में भी उसको कंवर्ट करने में काम जा हुए हैं बहुत हद्टक इन्होंने अपने एक्स्पेंसिस को कंट्रोल के हैं हो सकता है कि अब इनके पास जो जरूरत थी वो आ चुके हैं तो अब एडिशनल एक्सपेंसिस की जरूरत नहीं है इनको तो वो सेविंग्स में जाकर और उसका टैक्स में बड़ा उत्री हो रही है मुटा मुटा जो 2013 में सबसे बड़ा लॉस हुआ था 79 क्रोर का वो रिकावर हुआ है 2017 में 53 के रूप में 2016 में 25 क्रोर का इनको प्रॉफिट हुआ था मेजर ली इनका रिक्वर्मेंट आई पीओ लाने का यही है कि वर्किंग कैपिटल और जर्नल पर कॉर्पेट पर्फस के लिए है इनके नेटवर्क इनके प्रोड़क्ट सॉलिशन्स और सर्विसेज देख लेते हैं यह कवरेज पकेट अप्टिकल डीव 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 एम एम एस पीपी यह सब जो है इंटरनेट कनेक्टिविटी सर्वर यह सब इंसमें इनका इसारी प्रोड़क्स जाते हैं नेटवर्क मेनेजमेंट सॉफ्वियर भी जो होता है कि आपको कर देखना हो कि कि दर से तुछ डिफॉल्ट ना हो कहां पर इकोन से लाइन में डेमेजिज है जाग कि दर आके इन तो परिशानी उस चीज का भी सॉफ्वियर प्रोड़ाइब करते हैं तो एंटो एंड अब इसके फिनेंश देखने के बाद और जिस तरह की कंपनी है हमारा यह व्यू है इसमें कि फिलाल अगर आप प्रिस्ट्रेटर नहीं है तो इसको इस आइपियो को अवाइड करें या फिर आप डियाएट जो इनके ट्रेंड से आने वाले उस तक की वेट करें और देखे यह सब्सक्राइब मिनिमम्म दो से तीन टाइम सब्सक्राइब ऑफ्रस passions क्ला एक तो अगर हो तब ही इसरी को लिजिएगा और थोड़ा रिस्क ज़ोर्त है बट यह लिश्टिंग करके इसको अपने अपने प्राइप निकाल सकते हैं अगर आपने इंवेस्नि भी किया है तो बाकि इस कंपनी के प्रॉस्पेक्ट तो अच्छे लग रहे हैं बट लिस्टिंग के लिसाब से आई वियों के इसाब से फिलाल जो है हम यहीं कहेंगे या तो आप गर आप रिस्टेटर नहीं है तो अवाइड करें या तो मैं आपको सहराद भाशार बहुत अगर आपकी कि काफी लाइश्पैन है अभी तो उसमें रिस्ट ले सकते है रिकवरी का तो आप इसमें सब्सक्राइब करें या आई प्यों में आशा करता हूं आपको यह वीडियो पसंद आया होगा लाइक कमेंट करके बताएगा जो भी कमी रह जाएगी हम उससे पूरे करने के पुर